तो प्रकृति की ही बात करने के लिए हमारे बीच आ रहे हैं पांडे जी। पांडे जी को मैं मंच पर बुलाना चाहूंगी। कहाँ हैं आप? जी पांडे जी, बिल्कुल स्वागत, अभिनंदन आपका सर। और ये जो है कुछ कहना चाह रहे हैं प्रकृति को लेकर के, कुछ अपनी बात, कोई कविता जो है वो पेश करना चाह रहे हैं।
नमस्कार, मैं गोपाल दत्त पांडे अभी श्रम विभाग से छः महीने पहले रिटायर हुआ हूँ। मैं धन्यवाद देना चाहूँगा सत्येंद्र जी का कि उन्होंने रिटायरमेंट के बाद एक अनुभूति मुझे नई दी है। ये नई अनुभूति इस बात की है कि रिटायरमेंट के बाद मैं फ्री होके एक सोसाइटी के लिए काम कर रहा हूँ, उसके साथ जुड़ गया हूँ। और अभी मैं बबीता जी से सुबह ही ये कह रहा था कि नौकरी रहते मैं अपनी पत्नी को कहीं सोशल इवेंट में नहीं ले जा पाया। ये पहली बार है कि वो मेरे साथ इस उसमें आई है। तो मैंने एक कविता अभी मन ही मन में सोची इसी पूरे प्रोग्राम के बाद, और उसको मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। सुबह उठते ही चिड़ियों का वो चहचहाना अगर नहीं सुना तो मैं मुस्कुराना भूल जाता हूँ। घर के बाहर निकलते ही लोगों को गंदगी को फैलते हुए देख के मैं फिर मुस्कुराना भी भूल जाता हूँ। फिजाओं में जो जहर घुलते हुए मैं चलते हुए देख रहा हूँ, मैं फिर मुस्कुराना भूल जाता हूँ। इस जगह पर आके आप जैसे रक्षकों को, प्रकृति के रक्षकों को देखकर मैं अब मुस्कुराना चाहता हूँ, मुस्कुराना चाहता हूँ, मुस्कुराना चाहता हूँ। धन्यवाद।
कीमती हैं हमारे लिए और निश्चित तौर पर <clears throat> असल जिंदगी मेरा ये मानना है कि रिटायरमेंट के बाद ही शुरू होती है। बहुत सारे स्वप्न, बहुत सारे ख्वाब जो हैं हम उन्हें छोड़ते चलते हैं जब हम दिनचर्या में व्यस्त होते हैं, रोटी कमाने के कार्यों में लगे होते हैं, जॉब में लगे होते हैं, तो बहुत सारे सपने जो हमारे कॉलेज टाइम के रहे होते हैं, सिंगिंग के, डांस के, बोलने के, या किसी भी तरह का जो ख्वाब होता है ना, वो हम अधूरा छोड़ देते हैं। लेकिन अब जो है ये दौर आया है कि आप रिटायरमेंट के बाद भी अपने उन सपनों को आकाश दे सकते हैं। जिंदगी यहाँ से नई शुरू होती है, जिंदगी का दूसरा अध्याय यहीं से शुरू होता है। तो बहुत बहुत मुबारकबाद सर, आपने बहुत अच्छी बात यहाँ पर रखी और हम सबको बहुत उत्साह मिला। और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आप सब जुड़े, इतनी तन्मयता से आपने पूरे कार्यक्रम का आनंद लिया, लुत्फ लिया। तो इस तीन दिवसीय कार्यक्रम के पहले दिन का पहला सत्र जो है अब यहीं संपन्न होता है, लेकिन शाम को, क्योंकि पिक्चर अभी बाकी है, जी हाँ, शाम को बहुत ही खूबसूरत आयोजन है hindi bhawan में। hindi bhawan में जरूर आइएगा, वरना आप बहुत कुछ मिस कर जाएंगे। संतोष आनंद जी को सुनना ना एक युग को सुनने जैसा है, बेचैन जी को सुनना जो है एक अलग अनुभूति है, विजेंद्र परवाज जी को सुनना एक अलग सुखद अनुभूति है। तो ऐसी शख्सियों, मुमताज़ नसीम जी को तो हम सबने बहुत सुना भी है।
जुड़िएगा ज़रूर, आइएगा ज़रूर, मिलते हैं शाम को। आप ये मान सकते हैं कि ये एक छोटा सा ब्रेक है, मिलते हैं आफ्टर ए शॉर्ट ब्रेक। धन्यवाद, शुक्रिया।